पुल्वामा में जो अभी कुछ दिन पहले हमला हुआ और उसके बाद में जिस प्रकार की स्थितियां पूरे देश भर में बनी हुई है पूरा देश सेना के साथ एक साथ पूरे उत्साह और जोश के साथ खड़ा है इन ही सारे विश्वयों पर आतंकवाद और पुल्वामा हमला इस विशे पर चर्चा करने के लिए आज हमारे स्टूडियों में पधा रहे हैं करनल डी एस गुजर जी करनल साब आपका बहुत स्वागत है हमारे यहां अक्सर यह कहा जाता है कि बच्चों को माताएं बच्पन में लोरी के साथ भी देश भक्ती के गीत सिखाती हैं राश्ट्र भक्ति के संसकार देती हैं और उन्हीं संसकारों के कारण हमारी सेना पूरे विश्व में अदम्य साहस और शोर्य का प्रतीक बनी हुई है हमारे यहां पल-पल कहा जाता है कि राश्ट्र भक्ति का मुल्य प्राण है देखें कौन चुकाता है देखें कौन सुमन शैयातज कंटक पत अपनाता है तो उस कंटक पत पर हमारी सेना चलती है तब जाकर ये पूरा देश सुरक्षित रहता है तब जाकर आतंकवाद की AD पर आतंकवाद के फन पर AD रगडने की बात हम लोग कह सकते हैं और किस प्रकार से कितना कठिन है किस प्रकार से योजना बनती है कैसी रणनीती होती है इन तमाम विश्यों पर हम चर्चा करेंगे करनल साब सबसे पहले आप से चर्चा करना चाहेंगे इस विशपर की आखिर जो आतंकवाद है यह देखा जाए तो वर्तमान दौर में तो पूरा विश्व इसकी चपेट में है पूरा विश्व इससे लड़ रहा है लेकिन हम बात करें भारत की हिंदूस्तान की तो भारत और आतंकवाद यह किस प्रकार का कुछ कोई अलग तरह का आतंकवाद है किस प् करना चाहूँगा भारत की जनता का जो सेना पर इतना विश्वास रखती है और मैं आपको भरोसा दिलाना चाहूँगा मैं सेना से सेवा निवरत हो चुका हूँ लेकिन सेना आपकी उमीदों पे खरी उतरी है और भविश्य में भी उतरेगी इसके साथ जैसे आपने सवाल कि या उग्रवाद और भारत मेरा मानना है कि उग्रवाद और भारत एक बहुत उस समय से हमारे साथ जुड़ा है ये एक हजार वर्ष पुरानी परमपरा से जुड़ा है आप देखिए ग्यारा सो बानवे के अंदर प्रत्विराद चोहान साब को लड़ाई हार जाते हैं और उ भी एक प्रकार का आतंक वाद है जो मैं मानता हूँ आज के दोर में भारत के इस्थिती में सेंटालिस से पहले की चर्चा लोग करते नहीं हैं मेरी गुजारिस है सेंटालिस से लेकर के भारत को देखने की गल्ती ना करें ये बहुत पुरानी बीमारी है तो इसलिए उस सम सेंटालिस में जो पहले जब विवाजन होता है देश का किन कारणों से वा किन परिस्थिती में वो विशे नहीं है पर सचाई यह है कि उस दौर में भी हमारे लाखों बेगुना भारतिये नागरिकों का कतल हुआ और वो भी एक उगरवाद का एक्जाम्पल था तो करणल साब आपका आतंकवाद को निपटने में आतंकवाद से लडने में भी आपका बड़ा अनुभव रहा है श्री लंका में लिट्टे का जो आतंकवाद था लिट्टे की जो गतिविधियां थी उनसे किस प्रकार निपटा गया उसके बाद में कश्मीर में जो स्थ करना चाहते हैं कि जिस प्रकार से पुलवामा में अभी हमला हुआ उसके बाद वस्तों में जो सैनिक है जो सीमा पर डटा हुआ है जो सेना है उसके मनोबल पर किस प्रकार का असर पड़ता है जी मैं क्या आपकी इजाज़त है मेरे को मनोबल पर आने से पहले थोड़ी सी मैं international order जो terrorism है उसका हमारी जनता को बताना चाहूँ है कि हम में और दुनिया की सोच में कहीं थोड़ा फरक है आप देखिए उगरवाद एक ऐसा शब्द है जो भारत चिला चिला के दुनिया को कुछ वर्षों पहले तक कहता था कि हमारे साथ गलत हो रहा है उन लोगों ने कभी तवज्जू नहीं दी और एक समय ऐसा आया जब ट्रेट टावर को उड़ा दिया गया तब दुनिया को लगने लगा कि यार उगरवाद तो सच में बहुत डीप रूटेड आ गया है तो जब बाकी विदेशों में जब यह इसका प्रभाव होने लगा तो उस समय हमारे कभ भी अपने अपने स्तर पे यह सारी चीजे कर रहे थे और मैं दूसरी बात बताना चाहूंगा कि तब दुनिया मानने लगी कि उगरवाद कोई सेंस एक इंपॉर्टेंट इश्यू है जी नौ उस समय आप याद कीजिए कि अमेरिकन जब उन पे स्ट्राइक होई देसेड आ आज के दौर में जो हमारे तंत्र है हमारी सरकार है जो लीडर्स है हुकम नाम है उन सबने ये कनवे करने में सफलता पाई है कि भारत बहुत बड़ा इसके इसने सफर किया है टेररिज्म को और मैं बदा ही देना चाहूंगा जो भी लोग इस सीज़ को डील कर रहे हैं राजनेतिक नेत्रत्व को आप मैं बिलकुल बिलकुल लेकिन मैं आपसे चर्शा ये भी करने चाहूंगा करनल साब की जिस प्रकार का स्टेटमेंट प्रधान मंत्री जी का आया या सरकार से जुड़े हुए अन्य लोगों का आया उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने भी ये पर क्या आसर होता है क्या कहना चाहेंगे जी जी मैं आपसे गुजारिस करूंगा मेरे पहले सवाल का जवाब दे दूँ फिर सवाल कीजिएगा ने छुट जाएगा अब ये इसके साथ साथ पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो हमारे से उगरवाद के लिए डिरेक्टी रिले पाकिस्तान ने विचार बनाया था जिसमें बहुत सिंपल था कि ब्लीड इंडिया तिल डेथ तिल इंडिया ड़संट एग्जिस्ट जी और ये उनके पूराने जो रास्टरपती से ना देख जियाउल हग साब का बनाया हुआ था मैं आपको बताना चाहूंगा भारत की ज परचा मैं करूँगा आपने पहला सवाल पूछा कि जब ऐसी गतिविदी होती है सेना के मनोबल पे क्या असर पड़ता है पहले मैं आपको बताना चाहूंगा साब भारत ये सेना का मनोबल कोई बनिये की दुकान नहीं है कि जो एक हासा हुआ उससे कम या बढ़ेगा वो देश भक्त लोग हैं वो अपनी ड्यूटी समझते हैं अपनी तैयारी चोईस घंटे पूरे बारा महिने करते हैं आप चिंता नहीं करें हमारे मनोबल की टर्रिस अटेक पहले हुआ है लड़ाई हुई है और आने वाले समय में भी होंगी उसका पूरा जवाब दिया जाए इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं जिससे सेना का जवान सेना का अधिकारी कन्फ्यूज हो जाता है नहीं मैंने सवाल किया है प्रधान मंतरी जी का जी जी मारा हूं मारा हूं तो जब सरकार एक स्टेटमेंट देती है कुछ लोग अलग देते हैं तब मनोबल पे असर पढ देना चाहें बगवान उनको उनकी सफलता कभी काम्याब ना करे और उनको ऐसा नहीं करना चाहिए जहां तक political strategy और यह issue and defense related मैं मानता हूं उनसे मेरी गुजारिस ही हो सकती है क्योंकि यह democratic country है democracy है पर इसमें इतनी छूट भी नहीं होने चाहिए जो देश से जुड़े sensitive issues पे political चर्चा नहीं होने चाहिए और जैसे इन दिनों में यह attack आया प्रदान मंतरी जी महुद है जो अभी हमारे देश के हैं उन्होंने बिलकुल open statement दिया और कारवाई की पहली बार मां आपको बताना चाहूँगा उन्होंने कुछ चंदेख बदमासों की security cover हटाया जी मैं गुजारिस करूँगा आप से बहुत बदाई के पात्र हैं बट जो बाकी बच्चे में उनकी भी आप हटाईए जी दूसरा आप आपने बोला कि सेना को पुरी छूट है हम आपको बदाई देते हैं और यह पहले भी surgical strike के दौरान देखा गया कि सेना ने बिलकुल आपने फ्री छोड़ा सरकार ने देश बिलकुल आपकी उमीदों पे सेना खरी उत्री और हमने वो किया जो हमें करना चाहिए उसकी डिबेट नहीं है आज आपने बोला है मैं आपको भरोस्व के साथ भारत की जनता को कह सकता हूं बिलकुल सेना सही कारवाई दिसा कर रही है भरोसा रखें और हम करेंगे लेकिन कुछ इशूज हैं जो मैं चाहूंगा जनता और गवर्मेंट से गुजारिस करना मैं सिवा निवरत आदमी हूं मैं हर भाशा वो नहीं बोलूगा जो आपको पसंद आए देखिए साब कोई भी लडाई एक दिन में सुरू ना तो होती है ना खतम होती है भारत की जनता समझ ले टर्रिजम कोई नया मसला नहीं है लेकिन जब ये पुल्वामा का हमला हुआ जैश ने अटैक किया है उसने स्विकार किया है पाकिस्तान की प्रदान मंत्री ने स्टेटमेंट दिया है अरे साथ स्टेटमेंट तो उन्होंने दिया है पर वो जानते हैं ये गुर्गे इनी के हैं आप बेवकुब बनाना बंद करो और हमारी सरकार बिलकुल आप सही काम कर रहे हैं बट मैं आप से गुजारिस करूंगा कि आप प्रोग्रेसिव प्रोग्रेसिव स्ट्राइक करन हम सब जानते हैं चाइना का सामान बंद पबलिक ने करना सुरू कर दिया है और पबलिक से भी गुजारिस है कि वो कम करे खरीदना सरकार से गुजारिस है पानी बंद करे पाकिस्तान का और सरकार से गुजारिस और है जो लोग सेना के काम में दखल डाल रहे हैं जो और ग् सेना के माध्यम से किये जा सकते हैं और जिस प्रकार से पुलवामा में हमला हुआ और उसके बाद पूरा राश्ट्र एक साथ सेना के साथ खड़ा हो गया तो कहीं न कहीं कहा जा सकता है कि आम जनता की मन में भी जिस प्रकार के भाव थे जिस प्रकार के स्वर सुनाई दे रह और घर में बैठे गद्दारों से सबसे पहले युद्ध करो इस प्रकार की ध्वनी जब सुनाई दे रही थी कि घर में बैठे गद्दारों से सबसे पहले युद्ध करो तब कहीं न कहीं यह लगता है कि सरकार ने जो है जो अलगावादियों को सुरक्षा धी हुई थी वो स प्रकार से तैयारियां चल रही होती है क्योंकि तरीके से कहा जा सकता है कि लोग कहते हैं कि आप तो नगाड़ा बजी ही चुका है सरहत पे शैतान का तो नक्षे पर से नाम मिटा दो पापी पाकिस्तान का ये भी भाव आते हैं सेना किस प्रकार से अपनी तैयारियों को और रही बात उनको खतम करने की मैं भारत की जनता से एक सवाल पूछना चाहूँगा कि साब सैनिक तो स्यादत देता है सैनिक अपना काम कर रहा है आप में रोश रहता है च्यार दिन पांस दिन च्छे दिन और उसके बाद यह चीज़ गाइब हो जाती है मैं आप से गुजा कर लो पाकिस्तान ने तो सुधरना नहीं है जैसे उड़ी हुआ उड़ी के बाद नग्रोटा हुआ नग्रोटा के बाद अब इन्हों ने यह किया है और तीनों जैशे की कारवाई है जैश मुहम्मद की अब आप फैसला कर लो दस दिन बाद क्या चोटी मोटी मिठी मिठी बाते करके और कुछ करना चाहोगे सेना तयार है जवाब देने को और मैं आपको मोटी चीज़ बता सकता हूँ जो सेना के काम से रिलेटेड नहीं है किसी को खतम करना है बड़ा फैसला समय लगेगा कोई बात नहीं पर आज दिखाईए ना जो देश के गद्दार है जो ज देखिए आपने मोस्ट फेवर्ट स्टेटस अटाया बढ़ाई के पात रहे सरकार पर साब एक बढ़ाई मेरी तरफ से मुझे मोका दो मैं आपको दूँ आज पानी बंद क्यों नहीं करते आप पाकिस्तान का कौन सा आपको इंटरनेशनल इजाजत लेनी है तो कुल में ल लेकन फिर आग जलनी चाहिए यह आग करनल साब के मन में भी जल रही है और देश वाशियों के मन में भी जल रही है करनल साब इस चर्चा को हम थोड़ा और आगे बढ़ाना चाहेंगे और आप से यह जानकारी चाहेंगे कि जिस प्रकार से सेना ने अभी जमू कश्मीर मे मुख्यधरा में आये यदि अलगाववादी काम करेंगे और बंदूक उठाएंगे तो समाप्त कर दिये जाएंगे एक कड़ा संदेश देने का काम परकार से सेना ने किया है मैं आपको बताना चाहूँगा मैं स्री लंका में था स्री लंका के बाद कश्मीर में भी लंबा समय रहा पंजाब में भी एक्सपिरियंस है आपने पिएजडी भी किया तनकुएज़रा मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि सेना कभी भी नहीं चाहती कोई भी नागरिक हमारा मारा जाए और हमारा हर प्रियास रहता है किसी तरीके से ये आज तो दोर पबलिक में आज आ रही है जब मैं पुराने जमाने की बात कर रहा हूँ जब टीव पर डिबेट्स नहीं हुआ करती थी उस समय भी मैं 96 98 का एक्जामपल दे सकता हूँ मैं कमनी कमांडर हुआ करता था कुपाड़ा के लाके में और रास्ट्रिय राइफल नहीं नहीं बनी थी उस समय और वहाँ ये हाल था कि हर महले से फायर आया करता था लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा उस समय भी हमारा जनता से मिलकर के प्रियास रहता था कि इन बच्चों को जो बदमासी करते थे जो भी गुमरा हुआ करते थे कोई तरीके से इनको मुखे धारा में लाया जाए और आज जो आप कहरे हैं कड़ा संदेश हमारा कड़ा संदेश उस समय भी रहता था ऑपरेशन में कोई महरवानी नहीं दिखाया करते थे हम और करते हैं उनको इस कठी कठोर संदेश के अलावा मैं मानता हूं कोई चारा नहीं है और आप देखे साब बिगड़ा हुआ जो आदमी होता है उसको अगर आप सही समय पर उसको सजा नहीं देंगे तो उसका मनोबल बढ़ेगा आप देखे कुछ साल पहले पत्थर बाजी का हिंदुस्तान से कोई लेना देना नहीं था बिगड़ा किसने आपकी पॉलिसीज ने जो थोड़े समय पहले सरकारे रही होंगी और जब सेना अपना खुद का नुकसान करके उनको अरेस्ट करके जेल में डालती है अरे पॉलिटीशन्स शरम करो आप लोग आप उनको क्या कौन सा नाम देते हैं I don't understand उन सब को जेल से रिया कर देते हैं सम पैकेज यू बटके वे नोजवान बटके वे नोजवान कम on have a bloody heart अरे आप एक बात बताईए भारत की जनता का क्यों बेब को बना रहे मैं माफी चाहूंगा कि जो लोग ऐसा कहते हैं भटके वे नोजवान आपने बटके वे का मतलब समझते हैं एक नोजवान को बटका हुआ कहते तो आर्मी पोस्ट के उपर जो अपनी ड्यूटी कर रहा है उस पे पत्थर मारता यह कौन सा बटका हुआ है अरे बटके वे नहीं है इनको आपने बिगाड़ा है और हम भी समझते हैं बच्चे हमा पूरी है और एवन मैं आपको बता दूँ जब टेरिस्स किसी घर में गुसा होता है हम जानते हैं वो गोली मार रहा है आप अंदाजा लगाईए साब घर के अंदर से छेद में से गोली आ रही है हम चारों तरफ से घेर के बैठे हैं और गोली वो देख के मारता है हमारे प हमारी मजबूरी है और इस मजबूरी को अब यह फैसला कर चुकी है सेना की जो लोग ऐसा काम करेंगे क्योंकि मैं मानता हूं सरकार ने भी का है हम आपको दखल नहीं करेंगे तो इनका विनाश होना तय है और समश्या जल्दी हल होगी तो सेना ने जो स्टेटमेंट दिया कहीं पनाह लेते हैं और पत्थर बाजों को जैसे भटके हुए नोजवान कहा जाता है और तमाम तरह की चीज़ें करनल साब आपने बताई लेकिन अब कही न कहीं ऐसा लगता है कि यह विशय केवल कश्मीर तक नहीं रह गया है अभी पहले तो यह देखते थे कि केवल कश जो निकल कर आया चाहे वो अलीगड मुश्लिम विश्विद्याले का मामला हो चाहे उदैपूर की घटना और तो जैपूर में भी चार कश्मीरी छात्राओं ने जिस प्रकार से सोशल मीडिया पर अपने विचार व्यक्त किये तो कहीं कि कहा जा सकता है कि यह जो विश्ब कि हिंदुस्तान में आप आदमी अपने तयार करो नमबर टू स्टेज में यह था कि कश्मीर के अंदर जितने भी और जातियों के धरम के लोग हैं उनको निकाल दो और वहां अपना एक तरह का जो यह इनका बदमासों का राज है वो करो और तीसरी स्टेज में था कि भारत का ऐसा हाल करो ऐसा उनका यह डॉकुमेंटिड है नमबर टू अब जो और आवाज उठी है साब एक दिन में नहीं उठी है यह टुकड़े टुकड़े गैंग क्या है जिए वह एक कौन सी उनिवर्सिटी जिसमें बच्चे बच्चे पढ़ाई करने जाते हैं कि इस तरह की पॉलिटिक्स करने जाते हैं जेनियों में कुछ एक आवाज उठी ती तो गलती किसकी है करनल सब अभी यह करक्रम हमारा अंतिम चरण में है आप क्या संदेश देना चाहेंगे युवाओं को इस करक्रम के माध्यम से जिस प्रकार का सिनेरियो है और जो हम चर्चा कर रहे ह युवाओं की क्या संदेश देना चाहेंगे आप जी मैं आपके माध्यम से तीन संदेश देना चाहूँगा पहला संदेश सरकार के लिए कि देखिए भई आप डिपलोमेसी सही कर रहे हैं पहली लड़ाई दूसरी लड़ाई इंटरनल सिक्योरिटी की है वो बिलकुल तं अकिस्तान ऑकुपाइड जमून कैश्मीर किसी दूसरे देश का हिस्सा नहीं हमारे देश का कानूनी हिस्सा है उसके अंदर जो भी गतिविदी करे उसको खतम करना हमारा हक है किसी की इजाजत की जुर्त नहीं है दूसरी मेरी जो संदेश मैं जनता से देना चाहूँगा क कि जैसे आपने पूछा युवा, साब मेरा क्या संदेश हो सकता है, जो देश का युवा है वो तो जानता है गलत क्या है और ये बटके बटके शब्द को खतम करो, जो लोग ऐसी आवाज उठाते हैं, कानून हमारा है, कानून कारवाई करे जनता भी अब कह रही है कि उपवन से जो घात करे वो शाख तोड़ दी जाएगी और मात्र भूमी की ओर उठी हर आँख फोड़ दी जाएगी, इस प्रकार का विचार भी युवाओं में से ही आ रहा है तो हमारा युवा तो जानता है और उन गद्दारों को युवा से मत जोड़िये, वो गलत लोग हैं, देश द्रोई हैं, वो दुश्मन के एजेंट है हमारे देश में, उनके साथ जो कानून में कारवाई होनी चाहिए, कीजिए तो कानून में जो करवाई है, वो करवाई करनी पड़ेगी सेना को भी और अपने आसपास में हमें भी ध्यान रखना पड़ेगा इस प्रकार के तत्वों का और उनका समूल नाश करने के लिए सेना तो संकल्पित है ही, हमें भी अपनी भूमिका निभानी होगी और कईने कई राजनीतिक नेत्रत्व ने भी ये दिखा दिया है कि किस प्रकार से द्रड़ प्रतिग्या होकर, द्रड़ संकल्पित होकर पूरे विश्व को ये संदेश दे दिया है कि क्षमा शोबती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, तो ये गरल दिखाने का भी काम क है और हमारी सेना लगातार निरंतर सीमा पर अपनी साहस से शौर्य का परीजय कि रही रही है और उसमें जितने लोगों का बलीदान हो रहा है जो शहीद हो रहे हैं हम उन्हें भी श्रद्धानजली अर्पित करते हैं और कह सकते हैं कि है नमन उनकों की जिनकी अगनी से हारा प्रभंजन, काल कोतुक जिनके आगे पानी पानी हो गए हैं, है नमन उनकों की जिनके सामने बोना हिमाले जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं, उन आसम की परिस्तिती है मैं धन्यवाद करना चाहूँगा इस सरकार का जो एक तरीके से सारे हमारे लोग साहता आ रहे हैं बधाई के पात रहें एक जुट रहें और जनता से भी मेरी गुजारी से जिस प्रकार आप सरकार के पीछे खड़े हैं सेना के पीछे खड़े हैं मैं बरोसा दिलाता हूँ सेना आपकी इच्छा पूर्ती जरूर करेगी जै हिंद जै भारत नमस्कार